नमस्कार किसान साथियों किसान साथियों आपके अपने चैनल agri teck में एक बार आपका नए वीडियो के साथ फिर से स्वागत है। किसान साथियों, आज हम बात करने जा रहे हैं धान में चावल में खरपतवार नाशक दवाई साथी जो upl कंपनी की है उसके बारे में। साथियों, जो खरपतवार है वह किसान की मुख्य समस्या है। खरपतवार के कारण हमारा उत्पादन है वो भी बहुत कम होता है। अगर समय पर खरपतवार ना निकालें तो वह बड़ा ही विकराल रूप धारण कर लेता है और जो उत्पादन है उसको बहुत ही कम कर देता है। इसलिए दोस्तों, धान में जो खरपतवार नाशक दवाई है साथी, उसके बारे में मैं आपको उसका Technical नाम बताने जा रहा हूँ। pyrazosulfuron ethyle 10% WP form में दोस्तों ये दवाई आती है। दोस्तों इसको करने का मैं तरीका बता देता हूँ। कुछ हमारे किसान साथी है वो इसको रेत में मिलाकर इसका छिड़काव करते हैं और कुछ हमारे साथी है वह इसको पानी के द्वारा भी डालते हैं। कुछ साथी है वो हमारे जो इसको स्प्रे के द्वारा डालते हैं। तो दोस्तों मुझे सबसे बेहतर परिणाम जो हम स्प्रे करते हैं, स्प्रे के द्वारा अगर छिड़काव किया जाए तो उसका सबसे बेहतर परिणाम है। दोस्तों इसकी मात्रा की बात करें तो 80 से 90 ग्राम हमें प्रति एकड़ के हिसाब से इसका छिड़काव करना है। और दोस्तों विशेष सावधानी हमें यह रखनी है, जब हमारी फसल 25 से 30 दिन तक हो जाए तो इसके बाद में ही इसका छिड़काव करना है। अगर फसल हमारी छोटी है तो इसका छिड़काव नहीं करना है क्योंकि इसके साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं। 25 से 30 दिन होने के बाद में ही इसका स्प्रे करें। और दोस्तों खेत में पर्याप्त नमी होनी बहुत ही आवश्यक है। खेत में पूरी नमी होगी तो इसका जो रिजल्ट है वह हमें बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा। दोस्तों हमें ध्यान यह रखना है, यह केवल हमें धान की फसल में खरपतवार नाशक के रूप में ही काम में लेनी है, अन्य किसी फसल पर यह हमें नहीं करनी। और दोस्तों यह पाउडर फॉर्म में होती है। और अंत में दोस्तों इसकी कीमत की बात करें तो 260 से 280 रुपये 80 ग्राम के पैकेट की कीमत है। जिन किसान साथियों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वह चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दे ताकि आने वाली नोटिफिकेशन उनको मिल सके। साथियों अगला वीडियो मूंगफली और मूंग में खरपतवार नाशक दवाइयों के बारे में आपको जानकारी दी जाएगी। धन्यवाद।